हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। वेल, बालों को लंबा करना चाहते हैं तेज़ी से तो इस रेमेडी को आज से ही फॉलो करना स्टार्ट कर दी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे कोई भी क्लीन बर्तन ले लेना है, बोल ले लेना है एंड इसके बाद आपको उसमें ऐड करना है एक चम्मच आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आप सब जानते हैं कि आंवला में विटामिन सी की मात्रा प्रचुर होती है। इसमें iron, calcium, protein, niacin, magnesium सभी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। आंवला अगर आप कच्चा खाना इस्तेमाल करते हैं तो भी फ़ायदेमंद है, इसे पाउडर के थ्रू लेते हैं तो भी फ़ायदेमंद है, इसे अपने स्कैल्प में बालों में लगाते हैं तो भी फ़ायदेमंद है। यानी ऑल ओवर पूरी तरह से आंवला आपके बालों के लिए बेहद फ़ायदेमंद माना जाता है। आंवला न सिर्फ आपके बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है बल्कि आपके सफ़ेद होते हुए बालों को भी नेचुरली काला बनाने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपको यहाँ पे लेना है एक चम्मच आंवला पाउडर। नेक्स्ट आपको यहाँ पे लेना है ब्लैक टी पाउडर। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि टी जो है वो कई प्रकार की होती है। अगर नहीं जानते तो आपको बता दूँ कि जो मूलतः तीन तरह की टी होती है। एक पत्ती वाली होती है जिसे कि हम यूज़ करते हैं एज अपने जो हम चाय बनाते हैं घर में, और उनमें से कुछ दाने होते हैं और कुछ में पत्तियाँ भी होती हैं। सेकंड में होती है ग्रीन टी, जो कि एज अ आप उसे एज अ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, लीव्स भी यूज़ कर सकते हैं और बीन्स के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं ग्रीन टी को। थर्ड नंबर पे आती है ब्लैक टी, जो कि पत्तियाँ भी आती हैं, बीन्स भी आती हैं और साथ में ये पाउडर भी आता है। ब्लैक टी पाउडर आपके बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि ये आपके बालों में वो सारी पर्याप्त चीज़ें पहुंचाता है जो कि बालों को काला बनाने के लिए, हेल्दी बनाने के लिए, लंबा बनाने के लिए फ़ायदेमंद होता है। तो आपको यहाँ पे सेम क्वांटिटी में यानी कि एक चम्मच ब्लैक टी पाउडर भी लेना है। इसके साथ आपको इसमें ऐड करना है एलोवेरा जेल। अगर आपके घर में एलोवेरा का प्लांट लगा है तो आप फ्रेश एलोवेरा जेल लें, नहीं तो मार्केट का जो white transparent aloe vera gel होता है वो आपको लेना है। दो चम्मच एलोवेरा जेल लेने के बाद आपको इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है और एक पेस्ट बना के रेडी कर लेना है। एलोवेरा की तासीर ठंडी होती है। एलोवेरा आपके बालों में सॉफ्टनेस, स्मूथनेस और सिल्कीनेस, शाइनेस लेकर के आती है। एलोवेरा आपके बालों को हेल्दी भी बनाती है। ये जड़ों को मजबूत करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है।
सो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रॉपरली अच्छे से मिक्स हो गए हैं। आपको इसे इस्तेमाल करना है जब आप नहाने जा रहे हो उसके आधे घंटे पहले आपको इसे अपने बालों में लगाना है, मसाज करनी है और छोड़ देना है लगभग 10 मिनट के लिए। एंड इसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। और इवनिंग में ऑयलिंग आपको ज़रूर करनी है और नेक्स्ट मॉर्निंग शैम्पू करना है। ऐसा आपको हफ्ते में दो बार करना है। इससे क्या होगा, आपके बालों की ग्रोथ जो है वो तेज़ी से बढ़ेगी और साथ ही साथ सफ़ेद बालों की समस्या होगी वो भी ख़त्म हो जाएगी। बालों में सॉफ्टनेस बरकरार रहेगी, सिल्कीनेस रहेगी, शाइन रहेगी और बालों में जो गर्मी की वजह से चिपचिपाहट होती है या फिर ड्राई हो जा रहे हैं, बाल फ्रिजी हो रहे हैं, हेयर बहुत आपके बहुत ही ज़्यादा डल नज़र आते हैं, वो समस्या भी दूर होगी इसको इस्तेमाल करने के बाद। इस पैक को बना के आपको लॉन्ग टाइम के लिए नहीं रखना है, जब भी आपको लगाना हो तो आप इससे फ्रेश बनाएंगे, फ्रेश लगाएंगे। तो आशा करती हूँ दोस्तों आज की छोटी सी रेमेडी आपको पसंद आई होगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।